nernst equations. तो nernst equations कहाँ पे यूज़ होती है, सबसे पहले तो हम ये पता करेंगे कि इसका क्या रोल है। तो देखिए, आपने पढ़ा हुआ है cell she S H E standard hydrogen electrode. इस सेल के द्वारा हम क्या फाइंड करते थे, ई एम एफ, लेकिन वो स्पेशल कंडीशन में फाइंड करना पड़ता था, जिसके लिए हमें टेम्परेचर कितना लेना पड़ता था, 298 केल्विन लेना पड़ता था, और जो कंसंट्रेशन है वो 1 एम लेनी पड़ती थी मोलर, और टेम्परेचर और साथ के साथ प्रेशर भी कितना लेना पड़ता था, 1 बार, तब जाके हम सेल का ई एम एफ फाइंड कर लेते थे। लेकिन अब यहाँ पे जो nernst equation है, इसमें किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंसंट्रेशन, प्रेशर, टेम्परेचर पे हम क्या कर सकते हैं, किसी भी सेल का ई एम एफ फाइंड कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन ले लेते हैं यहाँ पे। इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट जो nernst equation है उसका रोल होता है सेल पोटेंशियल फाइंड करने में। सेल पोटेंशियल कह सकते हैं और इसको हम क्या कह सकते हैं, इलेक्ट्रोड भी कह सकते हैं। वो भी किसी कंसंट्रेशन, प्रेशर और टेम्परेचर पे हम फाइंड कर सकते हैं। इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था, इसके कौन मतलब वो है इन्वेंटर, वो है German chemist Walter Hermann Nernst. तो यहाँ पे इन्हीं के नाम पे इसी इक्वेशन को क्या कहा जाता है, nernst equation. और ये nernst equation क्या होती है, चलिए देख लेते हैं। तो nernst equation होती है E is equal to E naught R T upon N F log product upon reactant. देखिए यहाँ पे ई की जगह हम यहाँ पे बुक्स में ऐसे भी लिखा मिलेगा, आप उसको सिंपली ई भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ई क्या है, सेल का क्या है, ई एम एफ है, और ई नॉट क्या है, स्टैंडर्ड सेल का, आर आर क्या है आपका गैस कांस्टेंट, और टी टेम्परेचर, एफ जो है फराडे। अभी मैं इसको डिस्कस करूंगा, लेकिन मैं इससे पहले ये बता दूं यहाँ पे प्रोडक्ट और रिएक्टेंट क्या शो कर रहे हैं। प्रोडक्ट और रिएक्टेंट जो शो करते हैं वो रिएक्शन क्वेश्चन शो करते हैं। तो नॉर्मली बुक्स में आपको इस तरह का भी लिखा हुआ मिल जाएगा। और यहाँ पे जो लॉग की फॉर्म लिखी है एल एन, उसको हम यहाँ पे अगर इस फॉर्म में लिखा होता है तो उसका मतलब होता है कि वो लॉग में बेस टू पावर ई लिखा हुआ है, तो ये नॉर्मल लॉग कहलाता है। अगर हम इसको लॉग का बेस चेंज करना चाहते हैं, बेस कितना करना चाहते हैं, 10, तो लॉग ई से हम अगर हम किसी भी चीज़ को कन्वर्ट करें तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता है, मल्टीप्लाई करनी पड़ती है two point zero two point three zero three into log ten. तो बेस चेंज करने के लिए हमें किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, 2.303 से। तो देखिए यहाँ पे मैंने बेस चेंज करके इक्वेशन लिखी है, तो मल्टीप्लाई में कितना आ गया आपका 2.303, और जो नॉर्मल लॉग होता है उसको इस तरह से लिखा जाता है, लेकिन उसका मतलब आपका हमेशा किस फॉर्म में होगा, लॉग बेस टू ई। तो यहाँ पे लॉग हमने बेस को चेंज कर दिया 10।
आइए इसको डिटेल से पढ़ते हैं, यहाँ पे सबका मतलब समझते हैं। तो ई का मतलब यहाँ पे है आपका cell potential of the cell, E naught का मतलब हो गया स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल, आर हो गया आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 8.314 joule per mole per kelvin, temperature T for temperature हो गया आपका, एन का मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र। ये आपको यहाँ पे इक्वेशन जब इसको अप्लाई करने के लिए आएंगे तो यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होगी वो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा कि कितने इलेक्ट्रॉन लूज हुए, कितने गेन हुए या कितने उसमें ट्रांसफ़र हो रहे हैं। एफ का मतलब होता है फराडे कांस्टेंट। तो फराडे कांस्टेंट की एक अपनी वैल्यू होती है, उसकी ओरिजिनल वैल्यू होती है 96,487 कूलाम पर मोल। लेकिन जब हम कोई न्यूमेरिकल करते हैं या कोई कैलकुलेशन करते हैं तो उसको नियर अबाउट में हम कितना कंसिडर कर लेते हैं, 96,500 कूलाम पर मोल। लेकिन उसकी जो एक्चुअल वैल्यू है वो आपकी ये है, और ये सिर्फ आपकी कैलकुलेशन के लिए इजी के लिए करने के लिए ली गई है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जैसे ये टेम्परेचर अगर मान लीजिए कि इसको हम रूम टेम्परेचर पे निकालना चाहते हैं, रूम टेम्परेचर जनरली कितना कंसिडर करते हैं 25 डिग्री सेंटीग्रेड, या उसको हम केल्विन में कहें तो 298 पे। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि भाई आर, आर जो है वो गैस कांस्टेंट पहले से ही फिक्स है, ठीक है, जो फराडे है वो भी वैल्यू फिक्स है। अगर हम टेम्परेचर को भी फिक्स कर दें, यानी कि हम उसकी वैल्यू 298 के ले लें, तो अगर ये वैल्यू सारी यहाँ पे हम सब्सटीट्यूट करें तो हम पे एक नया रिजल्ट बन के आता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने वैल्यू लगाई है, आर की जगह लगाई है, ये आर जो है इसकी जगह हमने यूज़ करा है 8.314, टेम्परेचर कितना मेंशन जो किया हुआ है वो 298 ले लिया, और फैराडे कांस्टेंट कितना लिया हमने यहाँ पे इसकी ओरिजिनल वैल्यू ले ली, ठीक है। अब अगर हम इस सबको कैलकुलेशन करते हैं, किस किस को मैं मार्क कर देता हूँ, ये जो पार्ट मैं रेड लाइन से मार्क कर रहा हूँ, इन सबको अगर हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो इसका जो आंसर है वो आपका कैलकुलेशन करने के बाद आ जाता है 0.059। तो ये इक्वेशन कन्वर्ट हो जाती है E is equal to E naught minus 0.059 और अपॉन में एन बचा और लॉग बेस टू 10 और प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। <clears throat> तो ये nernst equation इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। ये इक्वेशन हम डायरेक्टली न्यूमेरिकल में अप्लाई करेंगे जब आपके पास टेम्परेचर कितना होगा, 298 होगा, और अगर टेम्परेचर आपका 298 केल्विन या 25 डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है तो उस केस में हमें ये वाली इक्वेशन यूज़ करनी पड़ेगी, because जो ये कांस्टेंट है 0.059 निकला है, ये तब निकला है जब आपने टेम्परेचर इतना कंसिडर करा है। तो जनरली हमें अगर क्वेश्चन दिया जाता है उसमें मेंशन नहीं होता तो हम उस इक्वेशन को रूम टेम्परेचर पे ही कंसिडर करके ये वाली इक्वेशन सॉल्व कर ले, अप्लाई कर लेते हैं।
तो देखिए अब आपने nernst equation पढ़े तो nernst equation अगर आपसे डिफाइन करने को भी आ जाए तो आप क्या कह सकते हैं कि nernst equation क्या है। nernst equation एक द रिलेशन है। रिलेशन का मतलब होता है एक फॉर्मूला है, किसके बीच में, सेल पोटेंशियल। तो देखिए यहाँ पे सेल पोटेंशियल हो गया ये आपका। दूसरा किसके बीच में है ये, स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल ये हो गया। फिर किसमें रिलेशन है आपका, टेम्परेचर में हो गया। और रिएक्शन कोशेंट क्या हो गया आपका, पी अपॉन आर प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं, रिएक्शन ऑफ कोशेंट। तो nernst equation क्या होती है, what is the nernst equation. तो nernst equation is the relation between the cell potential, the standard cell potential, temperature and the reaction quotient. तो ये आपका nernst equation हो गया। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि nernst equation को हम किसी भी इक्वेशन से कैसे अप्लाई करते हैं। तो हम जानेंगे यहाँ पे how to use, इसका यूज किस तरह से करेंगे, जब न्यूमेरिकल हमारे पास आएगा तो कैसे अप्लाई होगा। तो चलिए अब उसके लिए एक एग्जाम्पल कंसिडर कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक write the nernst equation for the following cell, हमें इस इस सेल की ये हमारे पास एक, एक इक्वेशन वो सेल रिप्रेजेंटेशन दे रखा है हमें किसी सेल का ये, और इसके लिए हमें nernst equation फाइंड करनी है। तो कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहले हम इसकी फुल इक्वेशन निकाल लेते हैं। देखिए फुल इक्वेशन निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपके पास क्या है, एन आई। एन आई से आपका क्या बन रहा है, एन आई निकल के टू प्लस इलेक्ट्रॉन बन रहे हैं। ये टू प्लस कब आएंगे, जब ये दो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, लूज करेंगे। इधर आप देखेंगे ए जी प्लस कन्वर्ट किस में हो रहा है, ए जी में। तो ये ए जी प्लस क्या करेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन लेगा और इससे क्या बना देगा आपका, ए जी बना देगा। तो आपका ये एक कैथोड की रिएक्शन है और एक आपकी एनोड की रिएक्शन है। तो ये एनोड कैथोड की रिएक्शंस आपने पढ़ रखी है सेल्स में। अब देखिए इस इक्वेशन की हमें सेल इक्वेशन निकालनी है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को हमें बैलेंस करने पड़ेंगे। इलेक्ट्रॉन यहाँ पे टू है तो यहाँ पे भी हमें टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ये दो नेगेटिव हो जाएंगे, तो ये दो पॉजिटिव आयन प्रोवाइड करेगा और हिसाब से ये टू ए जी बन जाएगा। अब अगर हम इस इक्वेशन को ऐड करें तो ये दोनों पार्ट क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे इक्वेशन आ जाएगी N I plus two A G और एन आई टू प्लस और प्लस टू ए जी। तो ये आपकी हो गई सेल इक्वेशन। तो आपने ये पहले देख रखा होगा इसको कि किसी भी सेल रिप्रेजेंटेशन से सेल इक्वेशन कैसे फाइंड करते हैं। तो nernst equation फाइंड करने के लिए पहले हमें सेल इक्वेशन निकालनी थी। तो देखिए मैंने अब यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ जो भी मैंने आपको निकाल के दिखाई। तो ये सेल इक्वेशन हमारे यहाँ पे आई हुई है। अब हमें यहाँ पे nernst equation लगानी है, तो nernst equation का हम फॉर्मूला लिख लेते हैं। nernst equation हमारे पास कितनी होती है, E is equal to E naught two point three zero three R T N F log ten. और यहाँ पे हमारा क्या होता है, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। तो देखो प्रोडक्ट में कौन कौन है आपके, एन आई है, तो यहाँ पे एन आई के दो आयंस है प्लस के, ए जी कितने, ए जी के कोई आयंस नहीं है, लेकिन ए जी के टू मॉलिक्यूल्स है तो वो पावर में चला जाएगा। और यहाँ पे रिएक्टेंट में कौन है आपके पास, एन आई हो गया, ए जी के कितने आयंस है, दो, तो पावर में यहाँ पे टू चले जाएगा। अब आपको एक चीज़ मालूम होनी चाहिए कि जो आयंस की फॉर्म में नहीं होते, अपनी सॉलिड स्टेट या लिक्विड की फॉर्म में होते हैं, उनके लिए हमेशा कंसंट्रेशन कितनी होती है, वन होती है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, फॉर प्योर सॉलिड और लिक्विड के लिए कंसंट्रेशन वन होती है। तो यहाँ पे प्योर कौन है आपका, जो विदाउट आयंस है, यानी कि ए जी, और दूसरा कौन है यहाँ पे विदाउट आयन में, एन आई। तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पे कितनी लगा देंगे, वन लगा देंगे। तो वन लगा देने से यहाँ पे इक्वेशन आपकी ये वन हो गया, तो यहाँ पे ये वन हो गया और ये वन हो गया, तो ये ख़त्म हो गया। तो आपका रिमेनिंग पार्ट कितना बचेगा, N I two plus A G plus का स्क्वायर बचेगा ये। तो यहाँ पे ये इक्वेशन हमने अप्लाई कर दी है। अब यहाँ पे एक बात समझिए कि अगर वो यहाँ पे कुछ भी नहीं कहता है कि कोई टेम्परेचर की बात नहीं करता है, तो आप उसको रूम टेम्परेचर कंसिडर करेंगे और उसके बिहाफ पे यहाँ पे आर टी इतना पार्ट, ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये आपका कांस्टेंट मैंने निकाल के दिखाया था, ये कांस्टेंट कितना होता है, zero point zero five nine होता है। तो इसको हम इससे रिप्लेस कर देंगे। अगर आपको टेम्परेचर कोई भी मेंशन नहीं करा है तो वो रूम टेम्परेचर पे लेंगे। और देखिए यहाँ पे एन की वैल्यू आप चाहे तो कितनी लगा सकते हैं, दो, क्योंकि अभी मैंने आपको दिखाया था तो इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफर हो रहे थे एन आई से, जब एन आई आयंस बने थे तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे लूज हुए थे और वो दो इलेक्ट्रॉन ए जी ने गेन कर लिए थे। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफर हो रहे हैं यहाँ पे, टू। तो यहाँ पे मैंने बताया जैसे कि रूम टेम्परेचर पे ये इक्वेशन किस में कन्वर्ट हो जाएगी आपकी, ये वाला जो पार्ट है ये पार्ट बनके कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव नाइन, और एन की जगह हम कितना अप्लाई कर देंगे, टू। जनरली यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, ई की जगह हम इस तरह से भी ले सकते हैं ई, क्योंकि यहाँ पे हम इसका लेफ्ट पार्ट देखें तो लेफ्ट पार्ट में क्या हो रहा है यहाँ पे एन आई, क्योंकि ये बुक्स में इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ई की जगह हम ये भी लिख सकते हैं और ई नॉट की जगह हम रिप्लेस कर देंगे इसी तरह से चेंज करके। तो ये हमारे किसी भी फॉर्म में लिखा हुआ मिल सकता है।